नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत और अभिनंदन आज आपके समक्ष परामादर्णी है केल सेगल की एक बहुत ही फेमस ठुमरी है बाबुल मोरा नई हर छोटो जाए उस पर मैं पूरा टुटोरियल लेकर आया हूँ सो हम देखे जब भी राग भहरवी का जिकर करते हैं तो हम हवाला देते हैं इसी ठुमरी का अलाकि बहुत सी कंपोजिशन्स होई है जैसे बेगम प्रवीन सुल्ताना जी का हमें तुम से प्यार नेना मोरे तरस गए या फिर फुल गेंदवाना मारो इन सब पर मैं आगे भी चर्चा करता रहूंगा लेकिन यह जो ठुमरी है इसमें आपको विरे रस का एक बड़ी ही सुन्दर अनुभूती होगी और जो केल सेगल साब ने गाया है जैसा कि आप जानते हैं इसका पिचराइजेशन एस जो इसकी गाई की है वो एक साथ चली है यह एक बहुत ही खास इस गाने का हम शास्त्र डिसकस करेंगे बेसिकली ठुमरी है और अगर आप मेरे सब पूछें के कौन से विवादी स्वरों का प्रयोग है तो शुद रिशब जिससे सिंदू भेरवी हम कह देते हैं भेरवी में भेरवी के आरो में जब रिशब का शुद प्रयोग होता है और उसके साथ साथ मैं बताऊंगा शुद देहवत का भी इस ठुमरी में मिश्रित रूप में प्रयोग है बरोल साब की ये रचना है नवाब वाजिद अली शाह साब का ये लिखावा है अगर आप मेरे से चंद पूछें इसमें तो चंद इसमें केरवात आलके हैं जस तो ये धीमा कहरवा का प्रयोग इसमें बरोल साब ने किया है जो कि इसके कंपोजर है ठीक है तो देखिए जो ठुमरी है पहले आप इसका अगर अनिबद रूप से गई गई है मतलब बंदी भी नहीं है ये ठुमरी लेकिन फिर भी जो स्वरो का लगाव है वो सीखने ला लेकिन ऐसे सिंगर्स जो कि इंस्पिरेशन है कि शोड़ा के रफी साब के मुकेश जी के हमेशा जिन्दा ही रहते है इसलिए बाब बुल मुरा अब देखो सारे कामा कमा पहले तो कॉमल रिशब बाब बाब बुल मुरा ये शुद रिशब लग गया है ना इसकी जो नोटेशन हमने त्यार किये है खुन पसीना एक करके वो मैं आपको मेंबर्स कॉमिनेटी पर हर एक मेंबर के लिए for all the members में प्रोवाइड करा दूँगा तो महां से आप ये एक्सेस कर लीजेगा तो स्टार्टिंग के स्वर देखिए आप देखिए अब इसकी वेरिएशन आप देखिए साधा पाधा मपा ये वेरिएशन अब इसको पूरा कनेक्ट करते हैं देखिए एक बार ताल के साध दागे ना पांचवी से उठाईए बाबुल मुरा नई हर छूटो ही जाओ दागे नाति बाबुल मुरा नई हर छूटो ही जाओ बाबुल मुरा नई हर छूटो जाओ आए मुरा नई हर छूटो ही जाओ है ना सो दागे नाति गई है बाबुल मुरा नई हर छूटो ही जाओ तो जाओ का जो जाओ है उस पे जोर आना चीए अब अंतरा देखिए पंचम इसका प्रारंभिक्स वर अब इसको भी आप पांच भी मात्रा सी उठाएंगे भी मैं आपको डेमो दूंगा लेकिन चार कहार मिले सो पापा निदा पापा निदा पाधा मापा मोरी डोलिया यह जो विरे रस है पाधा पाधा धा निदा पामा अब जो कि क्या मुर की लिए सजावें मापा मापा माग साग साग मापा दपामा गमरे साग सो सजावे है ना तो गई यह जार कहार मिले मोरी डोलिया मेंड भी चल दिया खटका भी चल रहा है तोलिया सजावे है ना अब देखिए मोरा अपना बेकाना सो पधा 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 निसा जो ठुमरी यह अंग मोरा अपना बेकाना छूटो जाए सो पधा धप निधप माम पनिधप माप निधप माप गरे सरगर सानी छूटो जाए मोरा नई हर हाँ मोरा अपना बेकाना अब छूटो जाए कितने सारे स्वारे देखिए पाधा धा पानिधा पामा मापानिधा पामा पा गरे सरगर सानी छार कहार मिले मोरी डोलिया सजावे मोरा अपना बेकाना छूटो जाए मोरा नई हर छूटो ही जाए अब जो सेकेंड अंत्रा है उसमें आप देखेंगे शुद्ध धेवत का एक विवादी के रूप में प्रयोग अंगना तो परबत भयोग आप देखिए नी नी धा धेवत शुद्ध हो गया अंगना तो परबत भयोग और डेहरी भाई विदेश पंचम का बड़ा बहुत वह है बहरी भी में मामा पापा पदा सनीध पदा पदमपा तो क्या है और डेहरी भाई विदेश तो एक बार वापस कहिए अंगना तो परबत भयोग और डेहरी भाई विदेश अब बड़ा सुन्दार एक जम्प है ये घर बाबुल आपनों तो गनी धा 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 ता पनी धा पामा पामा गमा ले घर बाबुल आपनों मैं चली पिया के दे तो आप देखे ले घर बाबुल आपनों सो धा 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 पनी धा पामा मा पापमा गमा मैं चली पिया के दे तो देखे अब सेकेंड अंत्रे को अगर मैं ताल में पिरोना चाहूं क्या अंदाज रहेगा अंगना तो परबत भयों और डहरी भई बिदेश ले घर बाबुल आपनों मैं चली पिया के देश अंगना तो परबत भयों और डहरी भई बिदेश ले घर बाबुल आपनों मैं चली पिया के देश बाबुल मुरा नई हर छूटो हे जाए नई हर छूटो हे जाए तो इस परकार देखिए आप धीमे केरवे में इसको पिर हो सकते हैं लेकिन अगर आप गाते हैं तो एक अलगी सुकून का एहसान होता है और ग्रेटनेस का एहसास होता है हमारे कितना effortless ले उन्होंने video recording के सहित इसको record किया इतने सुर में specially अगर आप देखें समझ रहे हैं आप तो बाबुल मुरा नई हर हां छोटो ही जाए अब बाबुल मुरा यह फीलिंग दी है नई हर अब गापा नई हर छोटो जाए नई हर हां छोटो ही जाए तो यह मेरा एक मुख्य और देश था कि एलसागल साब को एक शरधांजली तो थी लेकिन हमारी जो राग संगीत है उसकी जो प्रिष्ट भूमी है राग भेरवी और इतने सारे अंग है इस राग में कि आप देखें सिंदु भेरवी भी गाई जाती है जंग भेरवी भी गाई जाती है तो अलग अलग जैसे मालकॉस पत्ति इसी राग से बताइग गया एक राग्या मोट की भे भेरवी अंग का ही सुचक है तो उसपे देखे आप भेरवी में इतने सारे जब इंग है तो उसमें से एक बड़ा सुन्दर अंग है हमें जैसे बीच बीच में सिंदू बहरी भी भी इसमें जानने को मिलता है उसके साथ सथ शुद्ध दैवत की जो खुबसूरती हमने देखी सेकेंड अंत्रे में तो यह बहुत चीज़े हमको एक ही गीत में सीखने को मिलती है न तो यह ठुमरी अंग फ्रधान गीत मैंने आज आज आपके समक्ष रखा जिसकी नोटेशन आप प्राप्ट कर सकते हैं मेरे मेंबर्स कम्मुनिटी पर सारे मेंबर्स के लिए में शेयर कर दूँगा यह ठुमरी की नोटेशन लिखना अपने आप में बड़ा ही चैलेंजिंग काम होता है दोस्तों लेकिन फिर भी कोशिश की आप सभी के लिए तो मेंबर्स कम्मुनिटी आप जॉइन बटन क्लिक करकर कर सकते हैं वाकी राख दरबारी पर हमने एक कोर्स लाँच कर दी अगर आपने उसमें एन्रोल नहीं कराया तो ज़रूर एन्रोल कराईएगा उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया आपको जोइन करना है तो लाइब ऑन-लाइन क्लासिस के लिए वाटसाप नमबर दे रखा है आपको आपको जयूं सहीं हम दारूरे आप डिर बटन लनशाइगी, आजन सीन समय है झाल झाल